मान लीजिए भारत के स्टार बल्लेबाज virat kohli कल को पाकिस्तान Cricket को रिप्रेजेंट करने लगे तो? सवाल अजीब है, जानता हूं, लेकिन इसी सवाल के अराउंड हम आज की वीडियो को रखने वाले हैं। आपको बताने वाले हैं पांच ऐसे खिलाड़ियों के बारे में जिन्होंने T20 world cup में एक नहीं बल्कि दो देशों को रिप्रेजेंट किया है। जी हां, बहुत ही कम क्रिकेटर ऐसे हैं, दुनिया में कुल मिलाकर पांच ही क्रिकेटर ने यह कारनामा किया है, एक नहीं बल्कि दो देशों को रिप्रेजेंट किया हो T20 world cup. बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नंबर एक पर बात करें तो नंबर एक पर जिसने यह कारनामा किया था वो थे नीदरलैंड्स के डिर्क नैनेस ने। डिर्क नैनेस 2009 के T20 world cup में खेल रहे थे नीदरलैंड्स की ओर से। उसके बाद जब T20 world cup खत्म हो गया, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में शिफ्ट हो गए। वो ऑस्ट्रेलिया के सिटीजनशिप ले ली उन्होंने और वहां ऑस्ट्रेलिया के लिए खेला उन्होंने 2010 का वर्ल्ड कप। ऑस्ट्रेलिया में ऑलरेडी फास्ट बॉलर्स की भरमार थी, लेकिन लेफ्ट आर्म पेसर नीदरलैंड्स का होने के बावजूद गया ऑस्ट्रेलिया, वहां इन्होंने खेला ऑस्ट्रेलिया के तरफ से और ऑस्ट्रेलिया के लिए भी टी ट्वेंटी में बेहतर प्रदर्शन करते थे। डिर्क नैनेस अच्छे बॉलर थे, तो ये पहले बंदे बने थे जिन्होंने रिप्रेजेंट किया हो दो देशों को T20 world cup में। दूसरे नाम की बात करें तो यह कारनामा किया था साउथ अफ्रीका के वांडर मर्व्यू। ये साउथ अफ्रीका को 2009, 2010 T20 world cup में रिप्रेजेंट किए थे, लेकिन उसके बाद इन्होंने भी अपना नेशनैलिटी बदला, चले गए नीदरलैंड्स। डिर्क नैनेस जो कि पहले आपको बताया वो नीदरलैंड छोड़ के ऑस्ट्रेलिया गए थे, ये साउथ अफ्रीका छोड़ के नीदरलैंड्स गए थे और ये लेफ्ट आर्म स्पिनर ने बहुत साल तक नीदरलैंड्स Cricket को रिप्रेजेंट किया है और नीदरलैंड्स Cricket के लिए खून पसीना बहाते नजर आए हैं और बहुत ही बेहतरीन खेलते हैं, फील्डिंग भी बेहतरीन करते हैं। तो इन्होंने 2009-10 में रिप्रेजेंट किया था साउथ अफ्रीका को। उसके बाद 2016, 2021, 2022 वर्ल्ड कप में नीदरलैंड्स की ओर से खेलते हुए नजर आए हैं वांडर मर्व्यू। नंबर तीन पे अगर बात करें तो आपको याद होगा ये नाम बहुत आसानी से, Mark Chapman. अभी पाकिस्तान खेलने गई थी न्यूजीलैंड की टीम और वहां उनके घर में उनको टी ट्वेंटीज में धो के आई है, जिसमें से एक हीरो सामने निकल कर आए हैं जिनका नाम है Mark Chapman. Mark Chapman आप लोगों को पता नहीं होगा, बहुत सारे आप में से लोग हैं जो कि उनको जानते होंगे न्यूजीलैंड से खेलते हुए ही, लेकिन आपको बता दूं कि 2014 के T20 world cup में Mark Chapman रिप्रेजेंट करते थे हांगकांग को। इनकी ओरिजिनल कंट्री हांगकांग है, बाद में इन्होंने शिफ्ट किया और 2021 और 2022 T20 world cup में रिप्रेजेंट किए ये न्यूजीलैंड की तरफ से, और 2024 इस साल होने वाले T20 world cup में भी ये रिप्रेजेंट करेंगे न्यूजीलैंड को। तो हांगकांग के Mark Chapman के नाम भी ये अमेजिंग रिकॉर्ड है। तीसरे बंदे हैं ये, चौथे बंदे पे आते हैं सीधे। चौथे बंदे हैं साउथ अफ्रीका के डेविड वीजे। डेविड वीजे का नाम आपको याद होगा कि डेविड वीजे खेलते हुए नजर आ रहे थे आरसीबी के तरफ से भी। अगर आप आरसीबी के बहुत बड़े फैन हो तो आपको याद होगा तो आरसीबी को भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं, आईपीएल में खेल चुके हैं डेविड विजे। वो खेलते थे 2016 वर्ल्ड कप में रिप्रेजेंट कर रहे थे साउथ अफ्रीका को, लेकिन उसके बाद उन्होंने बदला नेशनलिटी, वो चले गए नामीबिया को रिप्रेजेंट करने। कंपटीशन वहां कम थी और ये ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हैं, वहां गए, वहां ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हुए नजर आए। 2021-2022 T20 world cup में नामीबिया की ओर से खेलते हुए नजर आए थे और 2024 के वर्ल्ड कप में भी खेलते हुए नजर आएंगे नामीबिया की तरफ से। 2021 वर्ल्ड कप में इंडिया से भी आमना सामना हुआ था नामीबिया का, उस मुकाबले में भी खेल रहे थे डेविड वीजे, चौथे खिलाड़ी थे मात्र। अब आते हैं नंबर पांच पे। इनका अब तक इस लिस्ट में नाम आया नहीं है, जुड़ा नहीं है, लेकिन बहुत ही जल्द जुड़ने वाला है। वो नाम है corey anderson का। corey anderson को कोई कैसे भूल सकता है? स्पेशली आईपीएल के डाईहार्ड फैंस को याद होगा वो मुंबई और आरआर का मैच, जहां पे मुंबई को जीतना था पंद्रह ओवर के अंदर। corey anderson की वो पंचानवे रन की नॉक उसने जिताया था मुंबई को और प्लेऑफ में पहुंचाया था। तो corey anderson को तो कोई कैसे ही भूल सकता है। न्यूजीलैंड को रिप्रेजेंट करते थे, 2014-2016 वर्ल्ड कप खेला है टी ट्वेंटी का इन्होंने न्यूजीलैंड की तरफ से, लेकिन अभी करंटली बदला है इन्होंने नेशनलिटी, अभी चले गए हैं यूएसए। यूएसए को रिप्रेजेंट करते हुए नजर आएंगे 2024 t20 world cup में, जो कि इस साल होने वाला है। तो ये बहुत ही हेर फेर होने वाला है इस बार। इंडिया खेलेगी यूएसए से इस साल मुकाबला अपने ग्रुप स्टेज में, तो वहां पे हमें corey anderson यूएसए को रिप्रेजेंट करते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये पांच खिलाड़ी है जिन्होंने एक नहीं बल्कि दो देशों को रिप्रेजेंट किया है T20 world cup में। कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट्स में बताइएगा। ऐसे ही अनोखे और इंटरेस्टिंग Videos के लिए हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।